नमस्कार। तो आज के सेशन में हमारा काफ़ी सारा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन यहाँ पे हम डिस्कशन करेंगे। आ, मैंने वीडियो डाला था पिछले बार तो उसमें काफ़ी सारे कन्फ्यूज़न जो है वो रेस किए गए हैं कि एंट्रेंस एग्ज़ाम कब होगा सबसे पहली बात ठीक है। फॉर्म कब आएगा और किस तरीके से प्रक्रियाएँ होंगी क्या डिले होगा और डिले होगा तो कितना डिले होगा और तमाम प्रकार के कन्फ्यूज़न थे ठीक है। तो मैं डिस्कशन करूँगा एक एक करके कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ों को भी मैं यहाँ पे बताऊँगा ठीक है। देखिए हर बार जो है एंट्रेंस एग्ज़ाम हो जाता है। एंट्रेंस एग्ज़ाम आपके बेसिस पे आप किस थॉट से सोचते हैं कि सिर्फ आपको एंट्रेंस एग्ज़ाम करा दे। देखिए यूनिवर्सिटी क्या करती है, यूनिवर्सिटी जो है एंट्रेंस एग्ज़ाम कराने के साथ साथ में उसके पास जो है कई काम होते हैं, जैसे कि आपका एंट्रेंस एग्ज़ाम को ठीक है, जब जैसे ही कराएगी इसके बाद कुछ दिन बाद जो है वो प्रॉस्पेक्ट तैयार कर दिया जाता है कि इतने दिन बाद जो आपको रिजल्ट निकालना है, फिर काउंसलिंग का प्रक्रिया किस तरीके से करनी है, सीट कितनी बची है, ठीक है, उसको क्लियरिफाई करके बताना है। उसमें भी एस सी, एस टी और ओ बी सी साथ साथ में जनरल की सीटें किस तरीके से डिस्ट्रीब्यूट करनी है और साथ ही साथ में क्या क्या चीज़ें जो हैं रिक्वायरमेंट होनी चाहिए, वो तमाम चीज़ें जो हैं वो यूनिवर्सिटी देखती है, ठीक है। तो आपके परिप्रेक्ष्य से सिर्फ एंट्रेंस एग्ज़ाम करवाएगी, लेकिन यूनिवर्सिटी के परिप्रेक्ष्य से काफ़ी चीज़ें होती है, ठीक है। अब इसके अंतर्गत अगर देखा जाए तो पेपर को भी तैयार करना एक महत्वपूर्ण कार्य होता है। तो हालाँकि ये चीज़ें जो है काफ़ी पहले हो चुकी थी और जो है जून जुलाई में पेपर वो जो है करा दिए जाते थे अगस्त तक। इस बार थोड़ा सा डिले हो गया, आपको पता ही होगा, थोड़ा सा डिले हो गया है। और अगर अदर यूनिवर्सिटी की बात की जाए, अदर यूनिवर्सिटी जैसे बी एच यू हो गई या फिर एल यू हो गई, तो उनके कंपैरिजन में इलाहाबाद यूनिवर्सिटी थोड़ी सी यहाँ पे पीछे हटती दिखाई पड़ती है, क्योंकि हर बार का जो है यहाँ पे थोड़ा सा जो है सख्ती जो है कम बरती जाती है, ठीक है। हर बार थोड़ा सा डिले होता है, तो आपको ये मान के चलना है, लेकिन आपके लिए बेनिफिट है, आपका साल बर्बाद नहीं होगा, सबसे पहली बात है। दूसरी बात ये है कि यहाँ पे टेंडर जो है वो पास कर दिया गया है, ठीक है। जो एंट्रेंस एग्ज़ाम का जो टेंडर होता है वो पास कर दिया गया है। अब इसके बाद क्या होता है कि कुलपति का जो है सचिव जो होते हैं, इसके बाद कुलपति होते हैं, उनके जो है हस्ताक्षर होते हैं और हस्ताक्षर जैसे होता है वो प्रक्रिया संपूर्ण हो जाती है। इसके बाद जो है आपका इसमें जो है ये हमारा जो साइट है, ऑफिशियल साइट है, तो इस पर जो भी आएगा यहाँ पे आपको यहाँ पे चलता हुआ एक क्रॉस दिखाई देगा कि अप्लाई फॉर ऑनलाइन एग्ज़ाम, ठीक है। तो उस पर आप क्लिक करेंगे तो जो भी आपका डाटा होगा वो तीन, जो तीन प्रोसेस होते हैं, पहले में आपको जो भी अपने रिलेटेड जो भी इन्फॉर्मेशन होती है वो देनी होती है, फिर इसके बाद डाटा अपलोड करना होता है। अब देखिए जो एंट्रेंस एग्ज़ाम का जो देना चाहते हैं इस बार 2021 में, मैं उनके लिए एक सजेशन देना चाहूँगा कि आप पूरे के पूरे कागज़ पत्र तैयार रखिए, क्योंकि क्या होता है कि आपको 10 या 15 दिन का मौका मिलता है, इसके बाद आप कहते हैं या सर हमारे पास आय नहीं है, जाति नहीं है, निवास नहीं है, ठीक है। तो ये चीज़ें आपको नहीं होनी चाहिए, ठीक है। आप वहाँ पर बनवा के रखिए और इस बात का भी ध्यान रखिएगा कि एक आय और एक जात होता है तो उसमें क्या होता है कि एक स्टेट से बनता है, एक सेंट्रल से बनता है। तो यूनिवर्सिटी जो ऑफिशियल साइड में निकालती है वो बताती है कि आपका जो है आय जो है वो या फिर जात जो है वो सेंट्रल से पास होना चाहिए, ठीक है। वहाँ पे आप लिखेंगे तो वहाँ पे लिखा होगा कि पासेस बाय सेंट्रल, ठीक है। तो आप मतलब केंद्रीय से, केंद्र से पास होना चाहिए, राज्य से नहीं।
ठीक है। हालाँकि राज्य से भी पास अगर होता है तो वहाँ पे थोड़ा सा दिक्कत आती है कि क्योंकि पिछली बार ये सारी दिक्कत जो है वो रेज़ हुई थी। तो आप अपने डॉक्यूमेंट तैयार रखिए क्योंकि कभी भी आ सकता है और जैसे ही आएगा आपको खुद यहाँ पे पता चल जाएगा। जब आप यहाँ पे जाएंगे तो आपके यहाँ पे ऊपर जो है ऊपर की तरफ दिखाई देगा, ठीक है। तो इस चीज़ को लेकर आपको चिंता बिल्कुल नहीं करनी है। द सेकंड थिंग इज़ कि एग्ज़ाम जो है जैसे ही आपको एग्ज़ाम होगा उसके कुछ ही दिन बाद यानी पंद्रह से बीस दिन बाद आपका रिज़ल्ट निकाल दिया जाएगा और जैसे रिज़ल्ट निकलेगा उसके एक हफ़्ते बाद ही क्या होगी, काउंसलिंग की प्रक्रिया चालू कर दी जाएंगी। और काउंसलिंग की प्रक्रिया हालांकि हर बार जो है एक महीने तक चलती है, लेकिन इस बार कोशिश की जाएगी कि 20 से 25, 20 से, ठीक है, मैक्सिमम जो है 20 से 25 दिन में निपटा दिया जाए। तो 20 से 25 दिन में आपका जो है जो है बहुत तेज़ी के साथ में प्रक्रिया चलेंगे, तो आपको यहाँ पे भी सतर्क रहना है, ठीक है। दूसरी बात ये है कि आपको थोड़ा कई बार कई बार स्टूडेंट जो है गलतियाँ कर देते हैं, तो मैं आपको सजेशन दूंगा कि आप ऑनलाइन फॉर्म भरते समय आप साइबर कैफ़े वाले की मदद लीजिएगा, क्योंकि इसमें थोड़ा सा स्मार्ट बनने के चक्कर में जो सही होता है वो भी गलत बैठ कर बैठते हैं और बाद में थोड़ा सा करते हैं कि सर हमारा ये गड़बड़ हो गया, ये हो गया, ठीक है। तो इस पर इस बात को आपको विशेष तौर पर ध्यान रखना है कि आपको फॉर्म जो है साइबर कैफ़े से बनवाना है, अच्छे से भरवाना है, ठीक है। आपने जो है जो जो भी सभी डॉक्यूमेंट है अपने पास रखे हैं और सेंट्रल से पास होनी चाहिए, अगर नहीं है तो अभी भी बनवा लीजिए। आय जो है वो पिछले छः महीने की होनी चाहिए। अगर आप ओबीसी या एससी एसटी कैटेगरी से बिलोंग करते हैं तो आपकी आय जो है वो छः महीने से ज़्यादा पुरानी नहीं होनी चाहिए। इस बात का भी आपको यहाँ पे ध्यान रखना है। साथ ही साथ में जो भी यहाँ पे फीडबैक, यहाँ पे जो आपको जो भी कन्फ्यूजन है, इसके अलावा जो कन्फ्यूजन हो आप कमेंट बॉक्स के माध्यम से या फिर मैं इंस्टाग्राम की आईडी दे दूँगा उसके माध्यम से आप पूछ सकते हैं। सो आई थिंक ये मोर देन इनफ होगा, ठीक है, अभी के लिए। बाकी जो भी कन्फ्यूजन है आप यहाँ पे पूछ सकते हैं। तो यहाँ पे अगर आएगा तो यहाँ पे जो है आपको शो कर देगा कि अप्लाई फॉर ऑनलाइन एग्जामिनेशन, बाकी आपको वहाँ पे कर देना है। देखिए टेंडर पास कर दिया गया है और जो सेल होते हैं जैसे O B C cell, S C cell, S T cell और साथ ही साथ में जनरल सेल, तो उनके लिए जो मुख्य होते हैं उनके यहाँ पे यहाँ पे उसको चुना भी गया है कि आप जो है ओबीसी का सेल देखेंगे, आप इसका जो है जनरल का सेल देखेंगे। इस तरीके से प्रोफेसर जो है वहाँ पे अपॉइंट कर दिए गए हैं, तो वो प्रक्रिया चल ही रही है, तो कभी भी आ सकता है, ठीक है। टेंडर पास हो गया मतलब अभी कभी भी आ सकता है। तो मैक्सिमम यहाँ पे से यहाँ पे देखिए कुछ भी हमें कहना यहाँ पे गड़बड़ होगा, क्योंकि मैं पिछले एक महीने से कह रहा हूँ कि एक हफ्ते में आ जाएगा, दस दिन में, तो ये सब चीज़ें कहना गड़बड़ होगा। हालांकि संभावना जताई जा रही है कि कभी भी आ सकता है, आज भी आ सकता है, कल भी आ सकता है, या फिर हो सकते हैं, लेकिन यहाँ पे डिले नहीं होगा, एक हफ्ते के अंदर यहाँ पे संभावना पूरी की पूरी जताई जा रही है। अब देखिए जो इन्फॉर्मेशन मेरे पास आती है वही चीज़ें मैं शेयर कर सकता हूँ, ठीक है, उसके बियॉन्ड मैं नहीं बता सकता हूँ। So thank you so much, keep loving, keep supporting and keep stay with us. Thank you so much.